नमस्कार मैं हूँ वसीम अक्रम और आप इस वक्त देख रहें मेरे साथ CIV इंडिया नूस तो चलिए शुरू करते हैं खबरों का सिल्सिला CIV इंडिया नूस की सबी खबरों को देखने के लिए लाल रंग की बटन को दबादर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें घंटी जरूर दबाएं ताकि हमारी सबी खबरों के नोडिफिकेशन्स आप तक पहुंचते रहें किया गया था और आज इसके चपेट में आकर दंपती की मौत हो गई दरासल विजनवर के किरतपुर थाना शुर्ट के गाउं गाजीपुर में एक दंपती जैपाल और उनकी पत्नी बला देवी खेत में काम करके घर वापस आये थे चट पर कप्ड़े सुखाने के लिए ज शकायत की गई थी लेकिन बिदुद विभाग ने इस और कोई ध्यान नहीं दिया जिसके चलते आज इस जैजर पड़ी लाइन के चपेट में आकर एक दंपती ने दम तोड़ दिया सुचना मिलने पर मौके पर पहुंची पुलिस ने दुनों के शोओं को कबजे में लेकर पोश्मॉटम के लिए बिजना और जिला अस्पताल पेज़ दिया है दंपती की मौत के बाद परिवार में कोहरा मच गया वहीं दंपती अपने पीछे पाच बच्चों को भी छोड़कर इस दुनिया से चले गए है इस खबर के प्रायोजक है उज्ज्वल मौडल स्कूल कप्तान गंज आजमगर एडबेशन जारी लगने जिन की मोच वही है बडी दुकत गटना है बिजली का करन्ट जेका इनकी शतके अपर जा रहा था जा नहीं केविज्वल जो आ आणा यह किसी की लापर पर इमान ले हो इसमें बिजली वार की ज़्युली वार की कभी किसी ग्रायोज्वीर नहीं है प्र्पी जिकाय इनके कितने बच्चे हैं? इनके चार बच्चे हैं. चोटा बच्चे है. बापका का नाम? जैपाल जी. पत्नी का नाम? बालाख नाम. तब यहां अभी गटना हुई है, तो इसके बारे में बतीजिक अब यह मैं तहजिल पर काम कर रहा हूं, हमारे पटवारी के द्वारा सब्सक्राइब जरूर करें, घंटी जरूर दबाएं, ताकि हमारी सबी खबरों के नोडिफिकेशन्स आप तक पहुंचते रहें.